कि क्लास्टिफ सब्जेक्ट मैथ तो डियर स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे हाउ मैनी स्कैर्स उसका हमारे बास बोड़ा बोद रहता था वो आज हम कहते हैं तो आप देख सकते हैं यह बड़ा सा एक रेक्टैंगल है जो लैंग इसकी 15 सेंटिमीटर है और ब्रेट जो ह ट्रैंगल है तो अब हमने क्या करना है हर एक शेप को हमें देखना है उस शेप के अंदर उस शेप का हमने एक्चुली क्या करना है एरिया निकालना है तो लेट स्टार्ट यह देखिए पहली शेप जिसका नाम ए है यह एक्चुली रेक्टैंगल के अंदर ट्रैंगल बना उपऑक अंदरऀ कितने س्कायर्स हैं,1-1 स्कायर सेंत्यमिट्र के, तो हम इस triangle का area का area निकाल सकते हैं, क्योंकि ये triangle जो है 30скर shaped rectangle है, ठीक है बचों, तो मैंने यहां पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, मैंने यहां पर क्या लिखा है, area of triangle A, वो किसके बराबर है half of area of rectangle यानि इस rectangle का half तो let's count कि इसके अंदर one one square centimeter के कितने चोटे चोटे squares बने हुए हैं तो देखे बचो हम count कर लेते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven and twelve है तो बच्चो इस square के अंदर जो है वो 12 छोटे squares बने हुए हैं तो मैंने क्या लिखा यहां पर half का मतलब one but two multiply area of square हमें कितने count कि हैं तो हमने count कि 12 तो two one's a two two six a twelve six square centimeter इस triangle का area हमारे पास आ गया है ठीके बच्चो इसी तरह आप figure भी देख लीजे फिगर बी जो है यह एक square है ठीके बच्चो आप यहां पर देख सकते हो हम इसका area कैसे निकालेंगे square के अंदर हमें इसके अंदर देखना है फुल one square centimeter के कितने squares है इसमें और half filled कितने हैं और quarterly filled याई वन बटा फूर्थ हिसा वाले कौन से ऐसे squares है आप देख सकते हैं यहां पर फुल one square centimeter के square कितने हैं वो है चार यह देखे one two three and four तो half filled कौन कौन से हैं यह देखें यह half filled है यह one है यह two half filled है यह भी three यह four half filled यह भी half filled है मैं एच यहां पर सिंबल लिक रही है यह half filled और यहां तर हमें चार आए यह पांच और यह छे half filled यह seven half filled square है और यह eight half filled square है तो हमारे पास कितने half filled आए आठ हमारे पास half filled square आए और अब बच्छो अब देखिए quarterly यानि one बटा फूर्थ हिसा हिसे वाले square कौन से कौन से हैं जैसे यहां पर मैंने क्या लिका है quarter को मैंने denote किया है क्यों से क्यों one यानि one two यह वाला भी one fourth हिसा इसमें occupy किया है और इसने भी यह three और यह four यानि quarterly filled हमारे पास square कितने है चार तो अब formula में हम डाल देते हैं area of square being is equal to four complete square plus eight half filled square हमारे पास वो 8 आए थे प्लस चार quarter square ठीक है बच्चो तो यहां पर four की जगा four मैंने लिख दिया plus sign यह वाला यह half filled है तो one बटा two multiply by eight आएगा क्योंकि आठ हमारे पास half filled आए complete squares नहीं थे प्लस यह वाला प्लस four four जो है वह हमारे पास quarter square आए यानि जुन्होंने एक बटा जो साइश साइब गिया रहे तो one बटा four अब आप देख लिए यह formula में four as it is plus sign two ones are two two fours are four one's a four तो मैंने यह पर four लिख लिया plus four यह और यह four cut गए one four plus four eight plus one हो गया nine nine square centimeter यहां पर हमारे पास answer आया है ठीक है बच्चो नेक्स